जार्खन के जंगलू में समय समय पर कई तरह के फूल खिलते हैं उन्हीं में से एक है पलाश के फूल जो खासतोर से बसंत रितु के आगमन पर ही खिलते हैं और फगवा के समय में तो ये फूल अपने पूरे शबाब पर होते हैं होली के मौके पर इस पलाश के फूल का अपना एक खास महत्व होता है जारखन के जंगलों में इन दिनों चारों और लाल-लाल खूबसूरत फूलों का नजारा दिखता है ये पलाश के फूल होते हैं पलाश के फूल से कई विधियों से रंग बनाया जाता है फूल से रंग बनाने के लिए पहले फूल को छाया में सुखाया जाता है सूखे फूलों को 2-3 लीटर पानी में डाल कर 2-3 दिन तक के लिए छोड़ दिया जाता है इसके बाद पानी का रंग लाल या सिंदूरी हो जाता है इस रंगीन पानी का इस्तेमाल सुरक्षत होली खेलने के ले किया जाता है दूसरे तरीके से पलाश के फूल को पेड़ से तोड़ कर मिट्टी की हांडी में 2-3 दिन तक रखा जाता है इसके बाद इससे रंग निकलता है जो काफी गहरा होता है वहीं कुछ लोग फूल को पानी में उबाल कर रंग निकालते हैं रंग में चूना मिला देने से पलाश के फूल से बना रंग कपड़ों से नहीं छूड़ता है जहारखन के प्रमुक लोग कलाकार पदमिश्री मधु मनसूरी बताते हैं कि पलाश के व्रिक्ष जहारखन की जंगलों में व्रिक्षों की मात्ता के समान होते हैं अब रग्या पलाश के बारे पुर्खा लोग बोल रहा था कि पलाश का पेड़ जंगलों में पेड़ों का अन्य पेड़ों का मा है जिस जंगल में पलास का बेट नहीं है वो जंगल ऐसा लगता है जैसे बनावती जंगल है दूसरी बात हम लोग अपनी आग से देखे हैं ये खोली में भगवा में बड़वाओं के हां बड़े लोग के हां जंगल में घर का दाई धंगरी लोग चले जाते थे और टोकरी में पलाश का फूल को डाल को सुरक के तोर के लाते थे और उसी को महीन से मीश के 6 के 20 के उसका रंग बनाते थे और लोगों का कपड़ा में या सरीर में जैसे आजकल फिचकारी से देता है वे इसे रंग खेला जाता था जिस जंगल में पलाश के पेड़े नहीं होते वो जंगल बनावटी जंगल लगता है पदमिश्री मधुमनसूरी का कहना है कि पलाश के फूल ने अकसर यहां के कवी और साहितेकारों को अपनी और आकर शित किया है अमारे पुराने शास्त्रों और कथाओं में भी पलाश के फूलों का वर्नन है जारकन सरकार ने पलाश के फूल को राज की पुश्प का दरजा प्रदान किया है NBT Online की रिपॉर्ट